यो तार जुना कर्म उस्टारे को खेते हैं। जिसके साथ फल की आशा चुड़ी। अनुष्य जब भी सुख़ की संपत्ति रशंसा की आशा रख कर कोई नाखर करता है। तो वह उस्टारे के फल से बंद जाता ह। जब किसी कर्म को फल की आशा से किया जाए तो उसे सकाम कर्म योग खेते हैं और जब किसी कर्म को बिना किसी फल की आशा से किया जाए तो उसे निशकाम कर्म योग खेते हैं किसी कारण से उसे बार बार जन्म लेना पड़ता है वास्तव में मनुष्य को कोई कर्म नहीं बांधता उस कर्म से जुड़ी आशाएं उसे बांधती है वास्तव में मनुष्य को कोई कर्म नहीं बांधता उस कर्म से जुड़ी आशाएं उसे बांधती है वो कैसे माद? यदि ये स्योध में तुम्हें विजय होने की आशा है, तो पाराजित होने पर तुम्हें भीशन दुख होगा, और वो दुख तुमसे कोई अन्य कारे करवाएगा, जिसके लिए तुम्हें दूसरा जन्म लेना पड़ेगा, और यदि तुम विजय होए, तो तुम्हारा हंकार बढ़ेगा, और वो हंकार तुम्हें विश्व विजय के लिए प्रेरिद करेगा, तुमसे हत्याय करवाएगा, और उसका पाफ तुम्हें बांधेगा, विचार करो, यदि तुम्हें इस युद्ध में, ना विजय का मोह और ना पराजय का भय तो इस युद्ध के अंत में तुम्हे सुख प्राप्थ होगा या दुख प्राप्थ होगा ना सुख माधव और ना ही दुख अर्था तुम्हारा सुख दुख अताशा निराशा अहंकार युद्ध के कारण नहीं है युद्ध के साथ तुमने जो आशाएं बांधी हुई है उसके कारण है क्या ये सत्य नहीं है पाड़ सुख दुखे समेक रित्वा लाभा लाभो जया जयो सतो युद्धाय युज्यस्व नैवं पाप मवाप्स्यसी अर्थात सुख दुख को समान मानकर लाभ आनी जय पराजे का विचार किये बिना यदि तुम युद्ध करोगे कौन तै तो तुम पाप के भागी नहीं बनोगे इसी को कर्म योग कहते हैं जो सांखे का ज्यान प्राप्त कर लेता है वो ये जान लेता है कि वो शरीर नहीं केवल एक आत्मा है शरीर के भोग और अनुभव तो केवल मृत्यू तक है अर्थात वास्तविक नहीं केवल माया है उसके लिए कर्म योगी बनना सरल हो जाता है तो क्या संसार का त्याग करके सन्यास लेना उचित नहीं इसी विचार का परिणाम है कि आज ये युद्ध हो रहा है पार्थ विचार करों जब सत्वगुन से भरे धर्म को जानने वाले लोग कर्मों का त्याग करते तब अधर्म से भरे लोग भी संसार के चलाते यदि महमहीम ने संसार का त्याग ना किया होता तो आज अधर्म इतना बढ़ता ही ने और तुम्हारे पिता ने यदि सन्यास ना लिया होता तो आज प्राता युधिश्चर सुख से राज कर रहे होते और अपनी प्रजा को न्याए और धर्म का ज्यान दे रहे होते किन्तु दुखताएक बात तो ये है पार्त कि सत्व गुण से भरे मनुष्य ही संसार को लाब दे सकते हैं किन्तु वो ही सन्यास का विचार करते हैं जैसे जल तो भाब बनकर उड़ जाता और कीचड कीचड वही पड़ा रहता वैसे सत्व गुणी सज्जन लोग तो संसार का त्यार करते थे और तमस से भरे अधर्मी लोग संसार में कार्य करते इसी कारण से संसार में पाप और अधर्म बढ़ता किन्तु कर्मयोग इस विचित्र स्थिती से सारे संसार का रक्षन करता कर्मयोगी फल की आशा का त्याग करता है किन्तु कर्मों का त्याग नहीं करता वो इसी संसार में रहता सन्यासी की भाति सारे कारे करता है किन्तु उनमें लिप्त नहीं होता कर्मयोगी अपनी संतानों से स्वजनों से अपनी प्रजा से कोई अपेक्षा या आशा नहीं रखता स्वयम उसे सन्यास का लाप गोता किन्तु समाज को संसारी की भाति लाप देता मनुष्य अपनी संतानों के सुख के लिए श्रम करता है माधाड अपनी संतान से सुख की अपेक्षा कैसे न रखे मनुष्य अपनी संतानों के लिए जो भी करता है वो व्यपार है या प्रेम पार प्रेम माधा तो फिर अपने कारें के प्रती फलकी एक्षा क्यों पार अविश्चे का लाब तो व्यपार में देखा जाता है प्रेम में नहीं जो मनुष्य अपनी संतानों का चरित्र निर्मान उचित रूप से करता है संतानों को प्रेम और धर्म के संसकार देता है उसकी संताने भी मनुष्य को प्रेम और सुरक्षा अवश्य देती संतानों के कर्म, स्वजनों के भैवार उनके कर्म है पार और जब उनके कर्मों पर हमारा कोई अधिकार नहीं होता तो उनसे आशाएं और अपेक्षाएं रखने का क्या प्रयोज है यदि गहन विचार करोगे पार्थ तो शीगरी ही ये जान लोगे कि जीवन में ऐसा कोई कारे नहीं है जिसके साथ आशाएं और अपेक्षाएं जोड़ना अनिवारे हो जब स्रिष्टी ही परमात्मा और मनुष्य स्वैं परमात्मा का अंश है तो सारे कारे परमात्मा ही करते मनुष्य स्वैं कुछ नहीं करता यही कर्मयोग का मूल से धान थैपार तुम्हें भी कर्म योगी बनकर ये युद करना आवर्षक है पार त्रे गुणिया विश्या वेदा निस्ट्रे गुणियों भवार जना निर्दवंद्वो नित्य अस्तत्वस्थो निर्योग शेम आत्मवार तीन गुणों का त्याग करके निर गुण बन जाओ पार इस गुण्ध से मुक्ष हो जाओ सदा सक्त वर थार परमात्मा में बुद्धी लगाकर करतव्वे का वहन करते रहो कुछ प्राप्त करने की इक्षा और कुछ प्राप्त किये हुए का रक्षन करने का विचार त्याग दो पार और अपनी आत्मा को स्वतंत्र करने कर्मन्य वाधिकार अस्ते मा फलेशू कदाचना मा कर्म फल हे तुर्भू मा थे संगोस्त्व कर्मनी तुम्हारा अधिकार तो केवल कर्म करने का है फल तो ईश्वर के हाथ में इसलिए ना कर्म से भागना उचित है और ना ही कर्म के फल की आशा रखना उचित है मा थे संगोस्त्व कर पड़िए जो फल का त्याग करते परं तु कर्म का त्याग ना करे ऐसे कर्म योगी को कैसे जाना जा सकता है माधा विष्याविनी वर्तन ते निरहारस्यदेहिना रसवर्जम रसोप्यस्याए परम द्रिश्टवा निव वर्तते तु कुनो पार्ग जो स्वाद से छूपने के लिए भोजन का ही त्याग कर देता है बास्तब में उसके मन से स्वाद की लालसा कभी जाती ही नहीं उसे दोहरी हानी होती है एक तो वो निर्बल हो जाता है जिसके कारण परमात्मा को प्राप्त करने का जो प्रैत्न निवारे उसे वो नहीं कर पाता और दूसरा सदा ही उसका मन स्वाद की लालसा से भरा रहता है इसलिए भोजन का त्याग करने से उत्तम है स्वाद की लालसा का ही त्याग कर दिया जाए कर्म योगी अपने मन की सारी लालसाओं को खीच लेता है जीवन को कर्टब्य बान कर कार्य वश्य करता है किन्तु उन कार्यों से जुड़ता नहीं और बात जो वेक्ति अपने कारयों से आशाएं और इच्छा नहीं रखता उसी के कारय पूर्ण होते एक असफलता से दुखी होकर जिसका मन डोलता नहीं एक सफलता से आनन्दित होकर जो स्वयम को स्तर्व श्रेष्ट नहीं मानता ऐसे ही वेक्ति को कर्म योगी खहते हैं और ऐसा वेक्ति जीवन में बार बार सफल होता है ध्यायतो विश्यान पुन्सा संगस्तेशु पजायते संगात संजायते कामा कामात द्रोधो भिजायते द्रोधात भवती सम्मोहं सम्मोहात स्मृती विभ्धमं स्मृती प्रिंशात बुधी नाशो बुधी नाशात प्रणश्यती प्लकी आशा से कामना प्रकट होती है और कामना का तो स्वभाव है असंतुष्ट रहना असंतोष से क्रोध उत्पन होता है और क्रोध से मोह जनता मोह के कारण वेक्टी आचार और वैवार का ज्यान ही भूल जाता ज्यान के जाने से बुद्धी चली जाती अनुचित प्रकार के कारे होने लगते और समाज ऐसे वेक्टी का शक्त्रू बन जाता और रंध में ऐसे मनुष्चिक पूर्ण सा पतन हो जाता जैसे भ्राता दुर्योधन उनके सेना पती महा महीम उनके ही शक्त्रू हैं और तुम्हें विजे का अशिरबात दिया थे पार्त कर्म योग प्रम विद्या का दूसरा चरण है प्रमात्मा में अपनी बुद्धी स्थिर करो स्वयम को आत्मा जानो मिध्या बंधनों से मुक्त हो जाओ और फल की आशा का त्याक करके केवल कर्म करते रख